बैठिए आप लोग, शीट निकालिए। शीट अभी दिलवा देता हूँ, शीट है ना? चलिए शीट मंगवाइए। कितने बच्चों को शीट चाहिए? हाथ उठाइए। ठीक है। एवरेज का टेस्ट पेपर, सुनिए, एवरेज का टेस्ट पेपर लेते आइएगा और स्पीड वर्क एंड टाइम की शीट, ठीक है। मैंने क्वेश्चन आप लोगों को करवा दिया था 11 तक, अब मैं करवाने जा रहा हूं क्वेश्चन नंबर 12। सही है, सही लगा है, ठीक है। चलिए देखिए, स्नो व्हाइट पेंट कंपनी ने तीन मकानों पर पेंट कराने का ठेका लिया है। मिस्टर ब्राउन एक मकान पर छह दिन में, मिस्टर पिंटर आठ दिन में तथा मिस्टर स्लोकम बारह दिन में पेंट कर सकते हैं। आठ दिन बाद मिस्टर ब्राउन छुट्टी पर चला जाता है और फिर मिस्टर पिंटर छह दिन तक काम करता है। शेष काम को पूरा करने में मिस्टर स्लोकम को कितने दिन लगेंगे? ये क्वेश्चन है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है। हमारा सबसे पहला काम क्या होता है? पूरा काम निकाल लेना और सबका एक दिन का काम निकाल लेना। फिर जैसे जैसे काम कराया जा रहा है, जितने जितने दिन तक, उतने दिन में वो व्यक्ति कितना काम कर लेगा वो ज्ञात कर लेना है। बाद में जो बचा हुआ काम है लास्ट में कितने दिन में होगा वो निकाल लेना है। अब जैसा आपका क्वेश्चन होगा उस हिसाब से आंसर देंगे। कुछ नहीं करना, बस इतना ही करना है। कल कोई बच्चा हाथ उठाया तो उसको थोड़ा कम समझ में आ रहा है, वो कौन था? Work and time आप थे, इधर आ जाइए, इधर आ जाइए, बैठिए। सेकेंड डे है, सेकेंड डे थर्ड डे। आपने पहले दिन वाला पंद्रह मिनट का वीडियो देखा यूट्यूब पे? देख लिया, कुछ क्लियर हुआ? अब चीजें समझ में आ रही है, एक दिन का काम कैसे निकलता है, पूरा काम कैसे माना जाता है, ये चीजें समझ में आ रही हैं। एलसीएम लेना आता है? श्योर है कि बता दूं एलसीएम लेना आता है ना? ठीक है, चलिए बैठ जाइए। क्या नाम है आपका? चेहरा दिखाइए। ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा आप लोग। ब्राउन जो है छह दिन में पेंट कर सकता है एक मकान। स्लोकम कहां गया? स्लोकम नहीं, पिंटर। पेंटर आठ दिन में अकेले एक मकान पेंट कर सकता है। स्लोकम अकेले बारह दिन में एक मकान पेंट कर सकता है। पूरा काम मतलब एक मकान का मतलब कितना काम? इनका एलसीएम चौबीस। ब्राउन का एक दिन का काम चार यूनिट, पेंटर का एक दिन का काम तीन यूनिट और स्लोकम का दो यूनिट। गुड। काम हमारे पास क्या है? चौबीस नहीं है, काम हमारे पास चौबीस गुणे तीन यानी कि बहत्तर काम है। टोटल काम कितना कराना है? तीन मकानों पे पेंट कराना है। ये एक मकान की यूनिट है चौबीस, एक मकान की यूनिट है 24, क्योंकि ये बोला गया है कि ये ब्राउन जो है एक मकान छह दिन में पेंट करता है, ये पेंटर एक मकान आठ दिन में पेंट करता है, स्लोकम एक मकान बारह दिन में पेंट करता है। तो जब आप छह आठ बारह का एलसीएम लेंगे जो कि चौबीस होता है, वो किसको दर्शाएगा? एक मकान के काम को। तो चौबीस क्या है? चौबीस यूनिट एक मकान का काम है। चूँकि हमें प्रश्न में दिया गया है तीन मकान पेंट करवाना है, तो काम टोटल कितना करवाना पड़ेगा? ट्वेंटी फोर इंटू थ्री यानी कि सेवेंटी टू यूनिट काम कराना पड़ेगा। काम हो कैसे रहा है ये नहीं लिखा है कौन काम शुरू किया है, लेकिन प्रश्न पढ़ने के बाद पता तो चल ही रहा है कि कि बच्चों आठ दिन बाद मिस्टर ब्राउन छुट्टी पर चला गया, फिर पिंटर छह दिन तक काम करता है। इसका मतलब ब्राउन ने ही काम शुरू किया था, ब्राउन ने काम शुरू किया था, आठ दिन तक इसने काम किया है, फिर ब्राउन चला गया है, तो कौन आया है? पिंटर। पिंटर छह दिन तक काम किया है और फिर यह भी चला गया है, फिर कौन आया है? स्लोकम आया है। तो पूछा गया बताइए स्लोकम शेष काम को कितने दिन में पूरा करेगा? तो देखिए ब्राउन आठ दिन में कितना कर लेगा? एक दिन में कर रहा है चार यूनिट, तो आठ दिन में बत्तीस यूनिट कर लेगा। सही है? कंफ्यूज मत होइएगा, आप ये ना सोचिएगा सर ये तो चौबीस से भी ज्यादा है। हमको ये देखना है बहत्तर, हमें बहत्तर यूनिट काम कराना है। बत्तीस हो गया। पेंटर एक दिन में कितना करता है? तीन यूनिट, तो छह दिन में कितना करेगा? अट्ठारह यूनिट। ये हो गया। अब आइए स्लोकम के लिए हम काम देखें कितना बचा, बत्तीस और अट्ठारह पचास हो गया, बहत्तर में से पचास जाएगा, बाईस यूनिट किसके लिए? स्लोकम के लिए काम बचा हुआ है। स्लोकम बाईस यूनिट कितने दिन में करेगा, यही आपका प्रश्न है। तो स्लोकम एक दिन में कि, कितना काम करता है? दो यूनिट, तो बाईस यूनिट कितने दिन में करेगा? ग्यारह दिन में। समय वैसे निकलता कैसे है? काम बटा एक दिन का काम, तो बाईस बटा क्या? दो, यानी कि ग्यारह दिन। ये आपका आंसर होगा। स्लोकम शेष काम ग्यारह दिन में पूरा करेगा। आया समझ में? क्लियर है बच्चे आप लोग सबको क्लियर है? गुड। आ रहा है बेटा आपको? फर्स्ट डे तो नहीं है, सेकंड डे। कल वाली चीज सब कुछ क्लियर हो गई थी? ठीक है, गुड। आप फर्स्ट डे है, पहला दिन है, हाथ उठा रहे हैं आप, समझ में नहीं आया? शीट के लिए हाथ उठा रहे हैं क्या आप लोग? फिर क्यों हाथ उठाए, खड़े हो जाइए, रुके रहिए। हाँ बोलिए।
तीन से गुणा छह आठ बारह, हमको तो छह आठ बारह कहीं दिखाई ही नहीं दे रहा है। अच्छा ये, हाँ ये भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब आप सीधे ये एक मकान के बदले लेना चाहते हैं तीन मकान, तो भाई ये एक मकान छह दिन में पेंट करेगा तो तीन मकान अट्ठारह दिन में, ये भी सही है, ठीक है, लेकिन हम ऐसे कर लेते हैं। कई तरीके होते हैं क्वेश्चन करने के। बच्चे ने जो बोला है सही बोला है। बच्चे ने कहा सर तीन मकान पे कराना है तो क्यों ना हम पहले से ही इसको तीन मकान का ठेका दे दें, मतलब देख लें तीन मकान कितने दिन में करता है, अट्ठारह दिन में। ये तीन मकान करेगा चौबीस दिन में, ये तीन मकान करेगा छत्तीस दिन में। पूरा काम ऐसे ही बहत्तर आ जाएगा। हमने उठाया एक मकान पे, बाद में यहाँ काम कितना ले लिया, कितना, बहत्तर ले लिया। ये एक सीधा सीधा तरीका हमने उठा लिया, जैसे बोला वैसे उठा लिया आसानी के लिए। आया समझ में? बाकी आपकी भी सोच सही है, ठीक है, एकदम सही है। और भाई इधर कोई हाथ उठा रहा था, कोई और हाथ उठा रहा था? क्लियर है? चलिए क्वेश्चन चेंज करना है। अनिल, एवरेज का टेस्ट पेपर आया ही नहीं तो मंगवा लीजिए, सबको बांटना है। कितना मंगवा ले, मंगवा लीजिए, हम बताएँगे आपको। अभी तुरंत मत मंगवाइए, तुरंत आ जाएगा क्या? चलिए कल मंगवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अभी तो टेलीग्राम पे देख लीजिए, बाकी ये ना सोचिएगा ऑफलाइन बैच है ना तो शीट सारे मिलने वाले हैं आपको, सब मिलेंगे यहीं क्लासरूम में, कोई भी शीट टेलीग्राम पे नहीं रहेगा, मतलब रहेगा लेकिन आपको क्लास में भी मिलेगा। आइए थर्टीन, अजय किसी काम को 45 डेज में तथा विजय उसे 25 डेज में पूरा कर सकता है। दोनों ने एक साथ काम शुरू किया तथा काम समाप्त होने के पांच दिन पहले अजय ने काम करना छोड़ दिया। ज्ञात कीजिए कितने दिन काम करने के बाद अजय ने काम छोड़ा। एकदम सिंपल है। देखिए ऐसे वर्क एंड टाइम के क्वेश्चन आते हैं तो आपको एक बात तो क्लियर कट दिमाग में रख लेनी पड़ेगी कि कौन कितने दिन काम किया, उसका फिगर एग्जैक्टली क्लियर कट आपके दिमाग में रहे। कौन कितने दिन काम किया, भाई जितने दिन काम किया उस हिसाब से उसका काम भी हम निकाल लेंगे, बाकी बचा हुआ काम आगे जिससे भी कराना है करा लेंगे। तो मैंने क्या बोला आज, कौन कितने दिन काम किया इसका स्पष्ट वर्णन आपके दिमाग में होना चाहिए, स्पष्ट छवि बननी चाहिए कौन कितने दिन काम किया। ये नहीं कि आधा अधूरा उसमें कंफ्यूज रहेगी, अच्छा ये इतने दिन वो इतने दिन, ऐसे नहीं। क्लियर कट कौन कितने दिन काम किया वो आपको पता होना चाहिए। आइए देखिए थर्टीन नंबर के क्वेश्चन पे आएँगे, तेरह।
सीएचएसएल के लिए डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए आज क्लास चलेगी सात से आठ, आठ से नौ। और देखिए तीन चीजें हैं इसमें, सुन लीजिएगा, यूट्यूब पे कुछ बच्चे होंगे जिनका सीएचएसएल होगा। तो सात से आठ एसए की क्लास चलेगी, आठ से नौ प्रेसी राइटिंग की क्लास चलेगी, और फिर उसके बाद एक आपकी क्लास लेटर राइटिंग वाली भी चलनी है, तो उसकी भी क्लास यूट्यूब पे चलेगी, तो एक दो दिन में उसको भी बता दिया जाएगा। आपका फरवरी में ही फोर्टीन फरवरी को पेपर है ना, कब है? फोर्टीन को ही है मेंस वाला, मेंस मतलब डिस्क्रिप्टिव वाला, मेंस नहीं, इसको कहते हैं descriptive letter writing, essay writing. तो समय कम है इसलिए जल्दी ही क्लास स्टार्ट करा रहा हूँ, आज से ही स्टार्ट हो जाएगी डिस्क्रिप्टिव वाली क्लास। चलिए देखिए, पहले अब्बास सर रहते थे तो सारी चीज़ें वही संभालते थे, ये सारी जो भी सेक्शन है। अब हम तीन टीचर लगाना पड़ रहा है इन चीज़ों के लिए, अलग-अलग जो एक्सपर्ट होंगे अपनी अपनी चीज़ों के वो कराएँगे। आइए चलिए देखिए, अब इसके बाद है थर्टीन नंबर का क्वेश्चन। अजय किसी काम को 45 दिन में करता है, लिखिएगा अजय 45 डेज में, और विजय उसे 25 डेज में करता है। सही है। पूरा काम बता दीजिए, 225, पूरा काम हो गया 225। एक दिन का काम बताइए, पांच यूनिट, एक दिन का काम नौ यूनिट। काम कैसे शुरू हो रहा है ध्यान दीजिए। काम शुरू हुआ, कितने दिन हुआ ये नहीं पता, लेकिन अजय और विजय ने काम किया, लेकिन काम यहां समाप्त हो रहा है और समाप्त होने के पांच दिन पहले कौन काम छोड़कर चला गया? अजय काम छोड़कर चला गया। तो आखिरी के पांच दिन तक कौन काम पर है? विजय काम पर है। यह Work लाइन है, आपको समझाने के लिए हमने Work लाइन बनाया है, लेकिन बनाने की कोई आवश्यकता है नहीं। ध्यान से देखिए, अजय विजय ने काम शुरू किया, कितने दिन किया ये नहीं पता। हाँ, यह अवश्य पता है कि काम समाप्त होने के पांच दिन पहले अजय ने काम छोड़ दिया। अजय काम छोड़ा है ना, अजय काम छोड़ दिया, तो आखिरी के पांच दिन कौन काम करेगा? विजय काम करेगा। श्योर है, आप समझ पा रहे हैं? शुरुआत हुई है अजय और विजय से, शुरुआत हुई है अजय और विजय से, कितने दिन कर रहे हैं ये नहीं पता, लेकिन लास्ट में क्या हुआ है, काम समाप्त होने के पांच दिन पहले अजय काम छोड़ देगा, तो आखिरी के पांच दिन तक, यहां से यहां तक पांच दिन हो रहा है, आखिरी के पांच दिन तक कौन काम करेगा? विजय काम करेगा। विजय पांच दिन में कर कितना देगा बताइए, बताइए, फोर्टी फाइव यूनिट कर देगा। समझ रहा है कितना यूनिट कर देगा? पैंतालीस यूनिट कर देगा। बचेगा काम कितना? एक सौ अस्सी। इसको कौन किए होंगे? अजय और विजय किए होंगे। श्योर है?
आखिरी में पाँच दिन में विजय 45 यूनिट करेगा, पूरा काम 225 है तो शुरुआत में कितना हुआ होगा? 180 हुआ होगा, और इसको कौन किए होंगे? अजय और विजय। तो 180 यूनिट काम को करने में अजय और विजय को दिन कितने लगे होंगे? 180 बटा कितना? 14, यानी कि हाँ तो सही बटा में बोलिए, 12 सही, 12 सही छह बटा सात दिन। तो अजय विजय मिलकर 12 सही छह बटा सात दिन तक काम करेंगे। उसके बाद अजय काम छोड़ेगा और लास्ट के पाँच दिन तक कौन काम करेगा? विजय, और काम कंप्लीट। ये सिस्टम है। ये हमें लाइन बार बार बनाने की जरूरत नहीं, मैं आपको समझाने के लिए मैंने लाइन बनाया है कि आप समझ जाएँ कि अजय और विजय ने यहाँ तक काम किया, ये कितने दिन है हमको अभी नहीं पता है, लेकिन आखिरी के पाँच दिन कौन काम करेगा? केवल विजय काम करेगा, क्योंकि अजय ने काम छोड़ दिया है, अजय ने काम छोड़ दिया है। क्लियर है ये चीज? ये आपको समझाने के लिए हमने लाइन खींच दिया है, आप भी शुरुआत में लाइन खींच सकते हैं। आया समझ में? लेकिन अगर आप डायरेक्ट बोलते कि लास्ट के पाँच दिन कौन काम किया? विजय। लास्ट के पाँच दिन विजय काम किया, 45 यूनिट कर लेगा, तो अजय और विजय के हाथ में कितना आएगा? 180 यूनिट। तो ये कितने दिन में करेंगे? 180 बटा चौदह, यानी कि बारह सही छह बटा सात दिन में करेंगे। ये ऐसे भी कर सकते थे इतना, अगर वर्क लाइन ना बनाते तो आप ऐसे कर सकते हैं। चूँकि ना ये करना है ना ये करना है, एग्जाम में इसको तो ओरल करना है, तो ये सारे कैलकुलेशन क्या होने चाहिए? ओरल। अभी मैं आऊँगा वापस से, हर एक सवाल को फिर से ओरल कराते हुए आगे बढ़ जाऊँगा। पहले ये टाइप कंप्लीट कर लूँ 21 तक क्वेश्चन, फिर सारे सवालों को ओरल करवाऊँगा कि एग्जाम में आए एक सवाल तो ऐसे करना है, दिखाऊँगा मैं आपको। ये सब आपके ओरल कैलकुलेशन के लिए एलसीएम मेथड आपको सिखाया जा रहा है कि कैलकुलेशन कम रहे, पेन की जरूरत ना पड़े, आप माइंड कैलकुलेशन करके आंसर देते हैं। चलिए बच्चों, तो आप ऐसे भी बोल सकते थे। तो सवाल हमसे क्या पूछा है उसको तो हम ध्यान देंगे ही। कितने दिन काम करने के बाद अजय ने काम छोड़ा, बताइए। बारह सही छह बटा सात दिन तक ही तो केवल अजय काम किया है, तो आंसर क्या बनेगा आपका? बारह सही छह बटा सात दिन काम करने के बाद अजय ने काम छोड़ा। ये बारह सही छह बटा सात दिन काम करने के बाद अजय ने काम छोड़ा। क्लियर हो गया?
हो गया? सही है बच्चों, क्लियर है? तो ये सारे काम ओरल हो सकते थे। आपको ये वर्क लाइन समझ में आया? काम का स्ट्रक्चर क्या है, काम किस प्रकार से हो रहा है, इस पर आपको फोकस्ड होना है। और ये कोई मैथ नहीं है, बहुत बड़ी बात नहीं है। आप किसी, आप कहीं कोई गाँव में चले जाइए, किसी मतलब अनपढ़ से भी पूछिए तो वो बता देगा। अजय विजय ने काम शुरू किया, काम समाप्त होने के पाँच दिन पहले विजय, सॉरी, अजय ने काम छोड़ दिया, तो काम कैसे हुआ? आखिरी के पाँच दिन तक अकेले विजय काम करेगा और शुरुआत में जितने दिन भी काम हुआ है अजय और विजय करेंगे। ये आपको माइंड सेट करना है, क्लियर कट रहे कौन कितने दिन काम किया, एकदम क्लियर कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बना रहा है। समझ पा रहे हैं बात को? क्लियर है? पूछूँगा ओरल आप ही से। और कोई बच्चा है जिसको कम समझ में आ रहा है बताइए। Work एंड टाइम जिसको कम समझ में आ रहा हो बताइए। आइए चलिए देखिए, 14 नंबर का क्वेश्चन है आपका। 14 देखिए, ए तथा बी अलग अलग किसी कार्य को 40 दिन तथा 50 दिन में पूरा कर सकते हैं। दोनों मिलकर कार्य आरंभ करते हैं। कार्य समाप्त होने से 5 दिन पहले ए कार्य छोड़ देता है और शेष कार्य बी पूरा करता है। ज्ञात कीजिए पूरा कार्य समाप्त होने में कितना समय लगा। क्वेश्चन सेम है, लेकिन यहाँ शुरू से अंत तक का समय पूछा गया है। तो बच्चों देखिए, वर्क लाइन बनाऊँ कि ना बनाऊँ? नहीं बनाऊँ, कोई जरूरत नहीं है। आखिरी के पाँच दिन कौन काम करेगा? कंफर्म है कि बी काम करेगा। तो आइए पहले पूरा काम लिख लेते हैं और सबका एक एक दिन का काम लिख लेते हैं। पहले तो ये काम जरूरी है। आइए देखिए, ए काम को करता है चालीस दिन में, बी काम को करेगा पचास दिन में। पूरा काम क्या है? दो सौ है। ए का एक दिन का काम पांच, बी का एक दिन का काम चार, ठीक। आखिरी के पाँच दिन कौन काम करेगा? बी काम करेगा। आखिरी के पाँच दिन बी काम करेगा, तो पाँच दिन में बी कर कितना लेगा? बीस यूनिट। और शुरुआत में ए प्लस बी काम किए होंगे, इनको कितना करना पड़ा होगा? 180 यूनिट। तो 180 यूनिट करने में इनको समय कितना लगे, लगा होगा? 180 बटा नौ, यानी कि 20 दिन। 20 दिन शुरुआत में काम हुआ है, उसके बाद पाँच दिन बी ने काम किया है। पहले इस तरीके से काम हुआ है, पहले ये फिर उसके बाद ये।
सही है? Work लाइन बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। Work लाइन वहाँ बनाइएगा जहाँ कंफ्यूजन होने लगे, भाषा डाउटफुल हो जाए, वहाँ Work लाइन बना लेंगे तो आपका इनिशियल स्टेज में चीजें क्लियर हो जाएँगी। वैसे आपको आने वाले समय में Work लाइन बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि प्रैक्टिस आप कर लेंगे तो फिर चीजों में कंफ्यूजन नहीं रहेगा। हो गया? तो पूछा गया बताइए पूरा काम समाप्त होने में कितना समय लगा? तो 20 दिन शुरुआत में, 5 दिन अंत में, कुल कितने दिन लगे? 25 दिन। तो लिखेंगे पूरा काम समाप्त होने में कुल लगा समय लिखिए, लगा समय क्या होगा? 20 प्लस फाइव यानी कि 25। एक हम जानकारी देना चाहेंगे, भारत वर्मा पूछ रहे हैं पहला क्वेश्चन किस लेक्चर में है। मैंने मिक्स्ड प्रोपोर्शन जो लास्ट लेक्चर लिया था आप लोगों का उसी में है, 15 मिनट या 20 मिनट का लेक्चर है। शुरुआत का Work एंड टाइम उसी दिन शुरू हुआ था। चलिए देखिए, देख अवश्य लीजिएगा भारत वर्मा। देखिए 15 नंबर का क्वेश्चन है, ए किसी काम को 18 दिन में तथा बी उसे 27 दिन में पूरा कर सकता है। दोनों ने साथ साथ काम शुरू किया, लेकिन काम समाप्त होने के कुछ दिन पहले बी ने काम करना छोड़ दिया है। यदि पूरा काम 12 दिन में समाप्त हुआ है तो बी ने कितने दिन पहले काम छोड़ा? ध्यान दीजिए, ए तो शुरू से अंत तक काम पर है ना, ए तो पूरे 12 दिन तक काम पर है, क्लियर है सारे बच्चों को, लेकिन बी पूरे 12 दिन तक काम पर नहीं है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो पूरा काम और एक दिन का काम तो निकाल ही लेना है। 18 दिन और बी 27 दिन में पूरा अकेले करता है काम को। पूरा काम चौवन, एक दिन का काम तीन, एक दिन का काम दो। काम कैसे शुरू हो रहा है? ए प्लस बी ने शुरू किया है और लास्ट में सिर्फ और सिर्फ बी ने किया, ने ए ने किया है। बी काम कुछ दिन बाद छोड़ दे रहा है, बी काम कुछ दिन बाद छोड़ दे रहा है। ध्यान से देखिए, अगर हम Work लाइन बना लें तो ये पूरा काम कितने दिन का है? 12 दिन का काम है। ध्यान से देखिएगा, पूरा काम 12 दिन का है। ए प्लस बी ने शुरू किया है, लेकिन लास्ट में कौन रह जाएगा? ए रह जाएगा। तो अब बच्चों बताइए, ए पूरा शुरू से अंत तक 12 दिन तक काम किया कि नहीं? और ए क्या है, कुछ दिन काम करके छोड़ दिया, तो बी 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 ने छोड़ दिया, ठीक है। ए पूरे 12 दिन तक है, शुरू से अंत तक है काम पर। तो देखिए, ए का अगर 12 दिन का हम काम निकालना चाहें, बारह दिन का काम निकालना चाहें तो क्या होगा? छत्तीस यूनिट होगा। बाकी बचा हुआ यूनिट किसके ज़िम्मेदारी पे गया होगा? बी के। तो बचा हुआ काम कितना? अट्ठारह। बी ने कितना किया होगा? अट्ठारह यूनिट किया होगा। तो बी को कितना समय लगेगा? अट्ठारह बटा दो यानी कि नौ दिन। नौ दिन। ये नौ दिन इसी के अंतर्गत है ना, बारह दिन के अंतर्गत, क्योंकि साथ में काम किए हैं। भले हम अलग अलग लिख दें अलग अलग हमने इसलिए लिखा है क्योंकि हम काम इनका देखना चाहते थे, कौन कितना काम किया। ए पूरा बारह दिन तक काम किया है तो एक दिन का काम इसका क्या है? तीन यूनिट है। तो बारह दिन में एक कर पाएगा छत्तीस यूनिट। भाई ए तो काम पे अपनी क्षमता अनुसार ही लगेगा। ए की क्षमता तीन की है, एक दिन में तीन काम करने की क्षमता है एक ही तो बारह दिन में छत्तीस यूनिट ही करेगा ये। आ रहा है समझ में सबको? क्लियर है? और बाकी जो भी काम बचा होगा वो किसकी ज़िम्मेदारी पे जाएगा? वो बी की ज़िम्मेदारी पे जाएगा। तो बी के लिए काम जो है वो 18 यूनिट है और 18 यूनिट ये 9 दिन में करेगा। इसका मतलब बी काम छोड़ के भाग गया है 9 दिन बाद। ये केवल 18 यूनिट काम किया है तो बी काम छोड़कर 9 दिन बाद भाग गया है या काम समाप्त होने के तीन दिन पहले भाग गया है। पूछा क्या है वो देख लेते हैं। ज्ञात कीजिए पूरा कार्य समाप्त होने में ये नहीं है। 15 पूछा गया है बी ने कितने दिन पहले काम छोड़ा? तो बी ने तीन दिन पहले काम छोड़ा। पूरा काम बारह दिन में समाप्त हो रहा है तो बी तो केवल काम पे नौ दिन तक ही है। कम समझ में आया ये क्वेश्चन ना? आ गया है, आ गया है। तो देखिए कुछ लोग कहेंगे सर ए और बी तो साथ में काम कर रहे थे, आपने ए को अलग क्यों लिख लिया? देखिए सच्चाई है ए और बी साथ में काम कर रहे हैं, लेकिन साथ में काम करने का ये मतलब तो है नहीं कि कोई काम ज्यादा कर लेगा। हम तीन काम करते हैं तो आपके साथ हम चार काम थोड़ी करने लगेंगे। चार काम भले हो रहा है तो तीन मेरा ही रहेगा और एक आपका रहेगा, हमारा आपका मिलके चार काम होगा। भाई हम आपके साथ भी काम करेंगे तो हम अपनी क्षमता अनुसार ही काम करेंगे। हम एक दिन में तीन काम करते हैं, यही हमारी क्षमता है, तो हम आपके साथ भी करेंगे तो एक दिन में तीन ही काम करेंगे। तो बारह दिन तक हम काम कर रहे हैं तो हम छत्तीस ही काम कर पाएँगे। ये अलग बात है कि आप इसमें मेरे साथ कुछ दिन तक चलेंगे, काम करेंगे, ठीक है। तो कितने दिन तक चलेंगे वही तो हमको पता करना है। आ रहा है समझ में? तो देखिए हमने बारह दिन में छत्तीस यूनिट काम कर दिया, तो आपके जिम्मेदारी पे कितना काम आ रहा है? अट्ठारह यूनिट ही आ रहा है, अट्ठारह यूनिट आ रहा है, क्लियर है। तो अट्ठारह यूनिट जो होगा बी कितने टाइम में कर लेगा? अट्ठारह बटा दो यानी कि नौ दिन में कर लेगा। काम पर ए पूरे बारह दिन तक है और बी नौ दिन तक है, तो क्या पूरा काम उन्नीस दिन में समाप्त, सॉरी इक्कीस दिन में समाप्त होगा? ये नौ दिन इसी के अंतर्गत है, हम अलग से रख लिए इसको, हम्म बारह के अंतर्गत है, साथ में नौ दिन तक काम करेंगे। ये दोनों ए और बी कितने दिन तक साथ में काम करेंगे? नौ दिन काम करेंगे। फिर तीन दिन अकेले किसको करना पड़ेगा? ए को करना पड़ेगा। बताइए बी ने कितना दिन पहले काम छोड़ा? बी ने तीन दिन पहले काम छोड़ा। सीधे आंसर बनेगा बी ने तीन दिन पहले काम छोड़ा, ये हो जाएगा। बी ने तीन दिन पहले काम छोड़ा। आ रहा है समझ में? सबको क्लियर है? तरीके और भी हैं बोलने के कि हम पूरा बारह दिन तक दोनों से करा लें तो बारह पांचे साठ यूनिट हो जाएगा। ये चौवन से कितना ज़्यादा हो गया? छह ज़्यादा हो गया, इसका मतलब छह हमने बी से ज़्यादा करा दिया। कितने दिन ज़्यादा करा लिया? छह बटा दो, यानी कि तीन दिन ज़्यादा करा दिया। तो तीन दिन कम कराइए, तीन दिन पहले काम छुड़वा दीजिए उससे। यह भी तरीका है, लेकिन अभी केवल एक समझे। हर एक चीज़ हम लोग ईमानदारी से रेगुलर लगे रहेंगे तो सीख जाएँगे, ठीक है? आ रहा है? आप लोग? पीछे तक बच्चे आप लोग बताइए, आपको कम आ रहा है? आप ही से कह रहा हूँ। आ रहा है सबको? क्लियर हुआ आपको? आइए। ये ना सोचिएगा कि बस हाँ मैं सिर हिला देंगे तो हो गया। अभी पूछूँगा सब ओरल आपसे। आ रहा है? गुड। चलिए आइए देखिए। 16 नंबर का क्वेश्चन देखिएगा 16 दूसरे भी तरीके हैं बोलने के। सारे काम ये ओरल हैं बच्चों। मैं अभी ओरल अभी पूछूँगा, प्रैक्टिस करवाऊँगा आपसे। आइए। 16 नंबर का क्वेश्चन है 16 क्या कमेंट है भाई? सर, पूरा काम दिया हो तो कैसे करेंगे? और पूरा काम कितने दिन में? पूरा काम दिया हो, पूरा काम ही तो हो रहा है, पूरा काम चौवन है, पूरा काम बारह दिन में हो रहा है। क्वेश्चन में ही लिखा गया पूरा काम बारह दिन में हो रहा है। ए और बी ने साथ काम शुरू किया है, कुछ दिन बाद बी ने काम छोड़ दिया है। तो आपको यही बताना है कि बताइए बी ने कितना दिन पहले काम छोड़ा, ये आपका क्वेश्चन था। तो ए तो शुरू से अंत तक बारह दिन तक रहेगा और बी जो है अभी निकाला है हमने नौ दिन तक ही काम पे है तो तीन दिन पहले वो काम छोड़ा, यही हमको निकालना है। अक्षय वर्मा यूपीएसआई के स्टूडेंट हैं। सुरेंद्र प्रताप कनौजिया क्लियर है? गुड, चलिए आइए देखिए ध्यान से। 16 नंबर का क्वेश्चन है 16 ए, बी तथा सी किसी कार्य को 60 दिन 40 दिन एवं 30 दिन में पूरा कर सकते हैं। तीनों मिलकर कार्य आरंभ करते हैं। 10 दिन बाद सी तथा उसके पाँच दिन बाद बी कार्य छोड़कर चला जाता है। पूरा कार्य समाप्त होने में कुल कितना दिन लगेगा, ये आपको बताना है। तो काम तो हमारा सबसे पहला वही है कि पूरा काम निकालने और एक दिन का काम निकालने, सबसे पहला काम हम लोग का यही है। सीधे सीधे देखिए, ए साठ दिन में करता है पूरा काम अकेले, बी चालीस दिन में करता है पूरा काम अकेले, और सी तीस दिन में करता है पूरा काम अकेले। क्लियर है?
तो पूरा काम हो कितना गया? 120। एक दिन का काम दो, एक दिन का काम तीन, एक दिन का काम चार। आ गया समझ में? अब देखिए कैसे कैसे काम की शुरुआत हुई है। Work लाइन बना दूं, देखिए ए बी सी ने मिलकर काम शुरू किया है, ऊपर लिखते हैं इसको, ए बी सी ने मिलकर काम शुरू किया है। कितने दिन तक कर रहे हैं ये? दस दिन तक करेंगे, उसके बाद सी काम छोड़कर चला जाएगा। बचा कौन? A plus A plus B बचेगा। श्योर है? बोला गया है दस दिन बाद सी गया है, उसके पांच दिन बाद बी चला गया, तो ए प्लस बी केवल कितने दिन काम कर पाएंगे? पांच दिन, फाइव डेज ही कर पाएंगे। उसके बाद कौन चला गया बताइए? बी चला गया, तो बचा कौन? ए। अब ए पूरा काम अकेले समाप्त करेगा। यही है आपका काम करने का तरीका। देखिए ए बी सी तीनों ने मिलकर काम शुरू किया है, दस दिन बाद सी चला गया, उसके पांच दिन बाद बी भी चला गया, तो दस दिन तक तो ये तीनों रहेंगे ही, Work लाइन पे दिख रहा है आपको, दस दिन तक ये तीनों रहेंगे ही, A plus B plus C. इसके बाद सी चला जाएगा तो बचेंगे ए प्लस बी, और सी के जाने के पांच दिन बाद, सुनिए, सी के जाने के पांच दिन बाद ए भी चला गया, ए नहीं बी भी चला गया, तो सी के जाने के पांच दिन तक तो ये काम करेंगे ना ए प्लस बी दोनों, पांच दिन तक तो ये साथ में रहेंगे, उसके बाद ना ये जाएगा बी, बी उसके पांच दिन बाद जाएगा, तो ये दोनों पांच दिन रहेंगे कि नहीं? ये बात पकड़ में आई आपके? आ रही है? सबको क्लियर हो रहा है? और लास्ट में अब बचा बेचारा अकेले कौन? ए बचा, ये काम कंप्लीट करेगा। आइए देखिए दस दिन में A plus B plus C कितना काम कर लेंगे? कोई नहीं बोलेगा। दस दिन में ये कितना काम कर लेंगे? नाइंटी, वेरी गुड। एक दिन में करेंगे चार तीन सात दो नौ यूनिट, तो दस दिन में करेंगे नब्बे यूनिट। अब ए प्लस बी की हम बात करेंगे तो ए प्लस बी एक दिन में करते हैं पांच यूनिट, तो पांच दिन में करेंगे कितना? पच्चीस यूनिट। अब ए के लिए कितना काम बचा बताइए? पांच यूनिट बचा। तो बताइए समय इसमें कितना लगेगा इसको? पांच बटा दो, यानी कि दो सही एक बटा दो दिन। श्योर है? आपसे पूछा क्या है, पूरा कार्य समाप्त होने में कितना समय लगा, तो आंसर देंगे पूरा काम समाप्त होने में लगा समय। यूपीएसआई वाले आप लोग भी ध्यान दीजिए, दस दिन इधर पांच दिन उधर, लास्ट में ढाई दिन, कितना? सत्रह सही एक बटा। यूपीएसआई वाले बच्चे बताइए सारी चीजें क्लियर हैं कि नहीं आप लोगों को? हर एक बच्चा ध्यान दे।
सारे क्वेश्चन ओरल हैं। सही हो गया? फिर से बताऊँ, क्लास में कोई भी बच्चा जो बैठा हो नहीं समझ पा रहा है तो हाथ उठा दे। आपको मैं समझाने में सफल हो गया कि नहीं? चलिए, खुशी हुई मुझे। और कोई बच्चा जो अभी समझ नहीं पा रहा है, मैं उसको समझाने में असफल हूँ, वो मुझे सूचित करे। हो गया? सबको आ रहा है? चलिए, अब इसके बाद अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। सेवनटीन ए बी तथा सी किसी कार्य को 60 दिन 40 दिन एवं 30 दिन में पूरा करते हैं। तीनों मिलकर कार्य आरंभ करते हैं। कार्य समाप्त होने के 10 दिन पहले सी तथा 5 दिन पहले बी कार्य छोड़ देता है। पूरा कार्य समाप्त होने में कुल कितना दिन लगा? ध्यान दीजिएगा। बच्चों देखिए, वर्क लाइन अगर यहाँ ना भी बनाते तो कोई फ़र्क ना पड़ता, बस ये ऐसे हो जाता। सही है? ये ऐसे हो जाता। होता कि नहीं? वर्क लाइन तो आपकी हम सुविधा के लिए बना रहे हैं कि चीजें आपको क्लियर रहे। चलिए आइए देखिए, 17 नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। सबसे पहला काम तो वही होगा, पूरा काम और एक दिन का काम निकालना। 17 नंबर के क्वेश्चन पे आ जाइए। ए काम को करता है 60 दिन में, बी काम को करता है 40 दिन में और सी काम को करता है 30 दिन में। पूरा काम क्या हो जाएगा? 120। एक दिन का काम दो, एक दिन का काम तीन, एक दिन का काम चार। काम कैसे हो रहा है देखिए, तीनों ने मिलकर कार्य आरंभ किया, A plus B plus C, तीनों ने मिलकर कार्य आरंभ किया। क्लियर हो गया? बोला गया है कार्य समाप्त होने से 10 दिन पहले सी तथा 5 दिन पहले बी काम छोड़ देता है। यहाँ पर मान लिया काम समाप्त हो रहा है, यहाँ पर मान लिया काम समाप्त हो रहा है, तो 10 दिन पहले कौन काम छोड़ देगा बताइए? सी। तो बचेगा कौन? ए प्लस बी। ठीक, ये 10 दिन पहले का फिगर है, 10 दिन पहले का फिगर है। लेकिन बच्चों विशेष ध्यान दीजिए, ए प्लस बी 10 दिन तक आखिरी में काम नहीं करेंगे। 5 दिन पहले बी ने भी काम छोड़ दिया है, तो 5 दिन पहले बी काम छोड़ देगा तो आखिरी के 5 दिन तक कौन रहेगा? ए रहेगा। तो ये अपने ए प्लस बी जो है कितने दिन तक हैं? 5 ही दिन तक है। ये बस कहानी है आपकी, इसी चीज को समझना है।
ये ए प्लस बी पाँच दिन तक है और ये आखिरी के पाँच दिन होगा। आया समझ में? और बाकी सारा काम ध्यान से देखिए कैसे हुआ है। A plus B plus C द्वारा। छोटा हो गया ना फिगर, और रुकिए बड़ा थोड़ा बनाऊँगा। A plus B plus C ने काम शुरू किया, काम यहाँ से शुरू हो रहा है और यहाँ पर मान लिया खत्म हो रहा है, ठीक। इन लोगों ने काम शुरू किया, कर रहे हैं ये काम। बोला गया काम समाप्त होने के दस दिन पहले, दस दिन पहले किसने काम छोड़ दिया? सी ने काम छोड़ दिया। तो यहाँ पर रहेंगे कौन अब? ए प्लस बी। लेकिन बच्चों एक लाइन आगे और लिखी गई है कि पाँच दिन पहले बी ने भी काम छोड़ दिया। काम समाप्त होने के पाँच दिन पहले वाली स्थिति ये है, पाँच दिन पहले की स्थिति ये यहाँ पर है। तो पाँच दिन पहले बी ने भी काम छोड़ दिया, यानी कि बच्चों अब काम पर कौन रहेगा? ए रहेगा। तो आखिरी के पाँच दिन ए है, आखिरी के पाँच दिन कौन है? ए है। ध्यान दीजिएगा। तो ए प्लस बी कितने दिन तक रहेंगे? पाँच ही दिन तक तो रहेंगे। यही आपको ध्यान देना है, मेन सवाल यही है आपके Work एंड टाइम का, इसी पर, इसी पर आपको ध्यान केंद्रित करना है। समझ में आया? काम की शुरुआत A plus B plus C ने की। देखिए काम समाप्त होने के दस दिन पहले, यहाँ काम समाप्त हो रहा है तो दस दिन पहले यानी कि यहाँ कौन काम छोड़ दिया? सी काम छोड़ दिया, तो बचेगा कौन? ए प्लस बी। क्लियर हो रहा है? A plus B, A plus B अपना काम कर रहे हैं, लेकिन काम समाप्त होने के पाँच दिन पहले बी भी काम छोड़ दिया, तो पाँच दिन पहले का मतलब ये स्थिति यहाँ, यहाँ बी भी चला गया तो बचा कौन? ए। तो इसी दस दिन के अंतर्गत ही तो ये बात हो रही है, तो बचा केवल ए। तो आखिरी के पाँच दिन ए करेगा, और ये ए प्लस बी कितने दिन साथ आएँगे? पाँच ही दिन आएँगे, पाँच पाँच दस दिन हो गया। आ रहा है समझ में? पाँच पाँच दस दिन आएगा, क्लियर हो गया। अब देखिए ऊपर कुछ काम हो रहा है, क्लासरूम वगैरह मैनेज हो रहा है। देखिए तो बच्चे पाँच दिन में ए प्लस बी कर कितना देंगे? पाँच दिन में ए प्लस बी कर कितना देंगे बताइए? तीन दो पाँच और पचास पच्चीस, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव। अब देखिए इस पाँच दिन में ए कितना कर देगा? कितना? दस यूनिट हो गया। और ये पच्चीस और दस पैंतीस यूनिट हो गया, तो बचा कितना? पचासी unit. A plus B plus C के हाथ में कितना आएगा? पचासी unit. A plus B plus C के हाथ में आ गया पचासी यूनिट। क्लियर है? तो इनको स्टार्टिंग में इतना करना है तो कितना समय लेंगे ये? पचासी बटा चार तीन सात दो नौ, कितना? नौ सही चार बटा नौ दिन।
क्या पूछा है आपसे? पूछा गया बताइए, पूरा कार्य समाप्त होने में कुल कितना दिन लगा? तो पूरा काम समाप्त होने में लगा समय, कुल समय क्या होगा? कुल समय नौ सही चार बटा नौ ये और दस ये, दस ही लेंगे ना, पांच पांच दस, या ले लीजिए ऐसे पांच पांच दस, कितना हुआ? उन्नीस सही चार बटा नौ दिन। ये हो गया उन्नीस सही चार बटा नौ दिन हो गया बच्चों। सागर शर्मा, शर्मा हर क्वेश्चन में कह रहे हैं ओरल है सर, ओरल। आप लोग भी कह रहे हैं ना ओरल है, ठीक है। ये मैं Work लाइन बेटा इसलिए बता रहा हूं कि हमारे हर एक स्टूडेंट समझ जाए। भाषा भाषा बोल दूंगा तो शायद हो सकता हो डाउट में आए आप, लेकिन ये बनाने के बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। आपने तो बनाया ही नहीं Work लाइन, ऐसे ही समझ में आ जा रहा है। बना लीजिए अभी फिलहाल बना लीजिए, हम आप ही के लिए बना रहे थे और आप ही नहीं नोट कर रहे हैं। <laughs> आप ऐसे चलाए करिए कौन कितने दिन काम किया। ए बी सी ने काम शुरू किया, काम समाप्त यहां हो रहा है दस दिन पहले, यानी कि यहां सी काम छोड़कर चला गया तो बचेगा कौन? ए प्लस बी। काम करना ये शुरू किए हुए कर रहे हैं, लेकिन पांच दिन पहले यानी कि यहां बी भी काम छोड़कर चला गया तो बचा कौन? ए बचा। तो आखिरी के पांच दिन अकेले ए करेगा और ये पांच दिन कौन करेंगे? ए प्लस बी काम में करेंगे, काम करेंगे। ये नहीं कि ये दस दिन और ये पांच दिन, ऐसा नहीं, ये नहीं। कई लोगों के दिमाग में आता अच्छा ये दस दिन करेंगे और ये पांच दिन, ऐसे कैसे हो सकता है? दस दिन पहले के अंतर्गत ही तो ये पांच दिन पहले वाली बात आ जाएगी। इसी Work लाइन पे तो ये दस दिन पहले और पांच दिन पहले वाली चीज पड़ेगी। बताइए क्लियर है? हो गया। अब आइए अगले क्वेश्चन में, एटीन, एटीन, अठारह नंबर का क्वेश्चन देखिए। एटीन, ए बी तथा सी मिलकर एक कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। उन तीनों ने एक साथ मिलकर कार्य आरंभ किया तथा चार दिन के पश्चात एक काम छोड़कर चला गया। तत्पश्चात बी तथा सी ने मिलकर दस दिन और लेकर उस कार्य को पूरा किया। ए अकेला उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकता है? इस क्वेश्चन को करना है। देखिए ए बी सी मिलकर काम करते हैं तो काम कितने दिन में समाप्त हो जाता है? कितने दिन में? दस दिन में समाप्त हो जाता है। बताइए बच्चों, पूरा काम ही हमारा क्या होगा? दस यूनिट हो जाएगा। और किसी का तो नहीं दिया है कि कितने दिन में समाप्त करते हैं काम को, तो यही हमारा पूरा काम, एलसीएम लेने की जरूरत नहीं, यही दस ही हमारा पूरा काम हो जाएगा। दस, एक दिन का काम इनका एक यूनिट। काम कैसे शुरू हो रहा है? ए Work लाइन बना लूँ? ज़रूरत नहीं है। A plus B plus C ने काम शुरू किया है। चार दिन तक इन लोगों ने काम किया है। उसके पश्चात ए काम छोड़कर चला गया और बी सी दस दिन और लेकर, यानी कि इसी में चार दिन इधर हो चुका है, दस दिन और लेकर ये काम को क्या कर देंगे? समाप्त। तो पूछा गया है, बताइए, ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा? तो बच्चों, इसके लिए ए का एक दिन का काम चाहिए। ए का एक दिन का काम चाहिए तो बड़े आराम से ए का एक दिन का काम आ जाएगा। चार दिन में चार यूनिट होगा। तो बी और सी दस दिन में कितना करेंगे? छह यूनिट। तो बी सी का एक दिन का काम, बी सी मिलाकर एक दिन का काम, छह बटा दस यानी कि तीन बटा पाँच। अब हम आपसे पूछेंगे ए का एक दिन का काम क्या होगा? आप बताइए, तीनों का एक दिन का काम एक है, तीनों का एक दिन का काम एक है। तो अगर आप इसमें से बी और सी के एक दिन के काम को घटा देंगे तो ए का एक दिन का काम आएगा। सही है तो one minus three by five कितना? टू बाई फाइव। अब पूछा गया है ए अकेले काम को कितने दिन में समाप्त करेगा? तो सीधे ten by two by five कितना? ट्वेंटी फाइव डेज में। ठीक, यही करना चाहते थे आप? यहाँ पर आपको वर्क लाइन खींचने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर हो गया? क्या हम बी और सी अकेले कितने कितने दिन में करेंगे वो निकाल सकते हैं? यस सर, ए का निकला है, बी और सी के लिए एक दिन का काम का फिगर फाइंड करना आपके लिए यहाँ पॉसिबल होगा? नहीं होगा। इसलिए बी और सी सेपरेटली कितने दिन में कैन do the work नहीं पता चल सकता। आया समझ में? चलिए, छह कैसे आया? अच्छा, आप ही की तो तलाश थी हमको, खड़े होइए। A plus B plus C चार दिन किए हैं काम, कंफर्म है। एक दिन में ये एक काम करते हैं तो चार दिन में चार काम करेंगे। को टोटल काम कितना है? दस। अब चार काम होने के बाद बचा काम कितना है? छह। वो ट्रांसफर छह दिन की छह, छह यूनिट, यूनिट बोल दीजिए, दिन क्यों बोल रहे हैं? छह यूनिट काम बचा हुआ है, इसको कौन करेंगे? बी और सी, बी और सी करेंगे। कितने दिन में कर रहे हैं? दस दिन और लेकर, चार दिन लिया जा चुका है, दस दिन और लेंगे, काम आपका कंप्लीट होगा। तो टेन डेज में ये सिक्स यूनिट काम होगा। आ गया समझ में? कोई डाउट हो तो बोलिए। क्लियर हुआ बच्चों? आ रहा है समझ में ना? हो गया।
हो गया बच्चों? चलिए आइए। मिटा दूँ कि एक बार और समझा दूँ? देखिए बी सी का एक दिन का काम तीन बटा पाँच आया तो ए का एक दिन का काम कैसे पता चलेगा? तीनों के एक दिन के काम में से बी और सी के एक दिन के काम को माइनस कर दीजिए। ए का एक दिन का काम आ जाएगा दो बटा पाँच और ए द्वारा पूरा काम समाप्त करने में लगा समय क्या हो जाएगा? दस बटा में दो बटा पाँच, ये आपका आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव डेज़। बढ़े आगे, हो गया ना ये? चलिए, अब कौन सा क्वेश्चन है? नाइनटीन नाइनटीन देखिएगा, रुक ही जाए। क्या है? अच्छा आवाज़ जा रही थी क्या? चलिए, कोई बात नहीं। देखिए ए बी तथा सी किसी कार्य को 30 दिन 40 दिन एवं 60 दिन में पूरा करते हैं। तीनों मिलकर कार्य आरंभ करते हैं। 10 दिन के बाद ए काम छोड़ देता है और कार्य समाप्त होने के 10 दिन पहले बी भी काम छोड़ देता है। शेष काम सी पूरा करता है। पूरा काम समाप्त करने में कुल कितना दिन लगेगा ये आपसे पूछा गया है। जरा आप इसकी सेटिंग करके हमको बताइए कौन कैसे कैसे काम कर रहा है, बताइए। आंसर दे दिया आपने। आप भी यूट्यूब पे जो बच्चे हैं वो भी आंसर देने की कोशिश करें। अरविंद यादव कह रहे हैं 17 का answer 19 whole three by nine, ठीक है, हो गया, ठीक। आंसर करिए जरा सोचकर। लग रहा है मेरे सिर के ऊपर ही यहाँ काम हो रहा है कंप्लीट। अच्छा वो मैक्सिमम मिनिमम पूरा कंप्लीट हो गया ना? कितना क्वेश्चन? चार क्वेश्चन।
जो ट्रिग्नोमेट्री वाली क्लास है उसको 6:45 से शेड्यूल करिएगा आज। 15 मिनट बच्चों को यही क्लास में काम दिया जाएगा आगे के क्वेश्चन प्रैक्टिस शीट के लगाने के लिए, ठीक है? तो वो बच्चे वेट करने लगेंगे ना सर नहीं आए, नहीं आए, नहीं आए। क्या बेटा कितने कितने लोगों ने कर लिया बच्चों बताइए मेरे। गुड, बच्चों ने भी कर लिया। बाईस दिन आ गया, आपने भी निपटा दिया। क्या बालक, मतलब आपको आता था कॉन्सेप्ट क्लियर था ना वर्क एंड टाइम का पहले से? अभी अभी लगाए हैं बाईस दिन। First time work and time पढ़ना है, फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम समझ में आ रहा। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। जो भी हमारे नए बच्चे हैं जिनका वर्क एंड टाइम का क्लास छूट गया है, इसी क्लास की रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे पड़ी हुई है, देख के क्लियर कर लीजिए। कोई नया बालक है जिसका फर्स्ट डे है आज? है कोई ऐसा बच्चा? चलिए देखिए, काफी सारे बच्चों ने दे दिया आंसर इसका। आइए अब मैं कर रहा हूं। ए काम को 30 दिन में अकेले कर सकता है, बी काम को 40 दिन में अकेले कर सकता है और सी काम को 60 दिन में अकेले कर सकता है। पूरा काम बता दीजिए क्या है। 120। ए का एक दिन का काम, बी का एक दिन का काम, सी का एक दिन का काम। दो काम की शुरुआत कैसे हो रही है? तीनों ने मिलकर कार्य आरंभ किया, 10 दिन बाद एक काम छोड़कर चला गया, मतलब A plus B plus C ten days तो करेंगे ना। उसके बाद कौन काम छोड़कर चला गया? सी काम छोड़कर चला गया, तो बचेगा कौन? ए प्लस बी। ए गया है तो चलिए कौन बचेंगे? बी प्लस सी। सही है, ये काम करेंगे। लेकिन आगे बोला है कि कार्य समाप्त होने के 10 दिन पहले बी ने भी काम छोड़ दिया। काम बेटा अगर यहां समाप्त हो रहा है तो 10 दिन पहले यानी कि यहां, 10 दिन पहले यानी कि यहां बी ने भी काम छोड़ दिया, तो आखिरी के 10 दिन कौन काम पर रहेगा? सी रहेगा। आखिरी के 10 दिन कौन काम पर रहेगा? सी। ये सिस्टम है आपका। वर्क लाइन अभी बना लेंगे तो कंफ्यूजन में नहीं आएंगे आप। शुरुआत A plus B plus C ने की है, 10 दिन काम किया इन्होंने, उसके बाद 10 दिन बाद ए ने काम छोड़ दिया तो बी और सी काम पर रहेंगे, लेकिन काम समाप्त होने के 10 दिन पहले बी ने भी काम छोड़ दिया, तो 10 दिन पहले यानी कि यहां बी भी चला गया, तो आखिरी के 10 दिन कौन करेगा? सी। तो सिस्टम आपका सेट हो चुका है, कौन कितने दिन काम कर रहा है एग्जैक्टली आपको क्लियर है। बस ये पता चल जाए बी प्लस सी कितने दिन काम किए हैं तो सबको जोड़ देंगे तो पूरा काम समाप्त करने का समय पता चल जाएगा। तो बताइए A plus B plus C एक दिन में कितना करते हैं? 9 यूनिट। 10 दिन में कितना करेंगे? 90 यूनिट।
अब देखिए इसको छोड़े रहिए अभी। सी एक दिन में करता है दो यूनिट, तो दस दिन में करेगा बीस यूनिट, तो नब्बे और बीस यानी कि एक सौ दस यूनिट हो चुका है, बचा कितना? दस यूनिट। ये किसकी ज़िम्मेदारी है? बी प्लस सी की। तो बी प्लस सी का एक दिन का काम कितना है? पाँच यूनिट। तो बी प्लस सी दस यूनिट कितने दिन में करेंगे? दो दिन में। तो दस दिन यहाँ काम हुआ, A plus B plus C मिलकर करेंगे, दो दिन, दो दिन तक बी और सी मिलकर करेंगे और आखिरी के दस दिन सी अकेले करेगा। तो आ, कुल समय क्या होगा? कुल समय बताइए। Ten plus two plus ten यानी कि ट्वेंटी टू डेज, बाईस दिन ये आपका आंसर है। हर एक बच्चा देखे, सही है। ये सीधा सीधा समझा रहा हूं, यूपीएसआई वाले आप लोगों को भी क्लियर हो रहा होगा एक एक बात, कहीं कोई डाउट नहीं होगा। चलिए आइए देखिए, ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, बीसवां। राम, मोहन और सोहन किसी काम को क्रमशः छत्तीस, पैंतालीस और बहत्तर दिनों में समाप्त कर सकते हैं। वे एक साथ मिलकर काम करना शुरू करते हैं, लेकिन काम पूरा होने के आठ दिन पहले राम कार छोड़कर चला जाता है, जबकि मोहन कार पूरा होने के बारह दिन पहले ही चला गया है। तो बताइए सोहन ने कितने दिन तक काम किया? सोहन का बताना है कितने दिन तक काम किया। तो सोहन तो शुरू से अंत तक है ना, सोहन क्या है? शुरू से अंत तक है। तो यानी कि काम कितने दिन में समाप्त हुआ यही बताना है फाइनली। समझ में आया? शुरू से अंत तक कितने दिन तक काम हुआ है वही सोहन का काम करने का समय होगा। चलिए देखिए ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, बीसवां। राम अकेले छत्तीस दिन में काम कंप्लीट कर सकता है, मोहन पैंतालीस दिन में, और सोहन कितने दिन में? बहत्तर दिन में। आ रहा समझ में? पूरा काम क्या होगा बच्चों? हाँ, एक सौ तीन सौ साठ, गुड, तीन सौ साठ। एक दिन का काम, एक दिन का काम, एक दिन का काम, पांच, गुड, सही है। देखिए कैसे कैसे काम हो रहा है। तीनों ने मिलकर काम शुरू किया है, काम तो तीनों ने मिलकर शुरू किया है, राम, मोहन और सोहन ने मिलकर काम शुरू किया है। लेकिन आठ दिन पहले राम काम छोड़कर चला जाता है और मोहन काम पूरा होने के बारह दिन पहले, तो ज्यादा वाले को पहले उठाइए, कौन ज्यादा पहले गया है? यहां काम कंप्लीट हो रहा है तो बारह दिन पहले, यानी कि यहां मोहन चला गया है, तो बचेगा कौन? राम और श्याम। ज्यादा दिन वाला पहले उठेगा, जो पहले भागेगा उसको पहले टारगेट करेंगे ना हम। बारह दिन पहले कौन गया है?
मोहन गया है, बारह दिन पहले मोहन गया तो इसको टारगेट करेंगे तो यहाँ कौन बचेगा? राम और श्याम बचेगा। ये बारह दिन का फिगर है यहाँ से यहाँ तक का। लेकिन बच्चों, बारह दिन तक ये दोनों नहीं काम करेंगे। एक लाइन और जुड़ी हुई है जो कि पहले ही लिखा था कि आठ दिन पहले कौन गया? राम गया। तो आठ दिन पहले यानी कि ये, ये फिगर है, यहाँ राम चला गया तो बचेगा कौन? सोहन। कौन बचेगा यहाँ? सोहन। तो सोहन आखिरी के आठ दिन तक अकेले काम करेगा। तो राम श्याम कितने दिन तक काम किए? राम और सोहन, सॉरी राम और सोहन कितने दिन तक? चार दिन तक। तो चार दिन तक राम और सोहन कितना कर लेंगे? साठ यूनिट। आवाज थोड़ी बंद हो जाए फिर स्टार्ट कर। चलिए थोड़ा सा ऊपर कंस्ट्रक्शन का कुछ काम हो रहा है लग रहा है, इस कारण से ड्रिल मशीन वगैरह चल रही है, आवाज हो रहा है। काम बंद भी नहीं कराया जा सकता क्योंकि समस्या। अब देखिए आगे देखिएगा, राम, मोहन और श्याम ने काम शुरू किया, करना शुरू कर दिए हैं। काम समाप्त होने के आठ दिन पहले राम, काम समाप्त होने के आठ दिन पहले राम काम छोड़कर चला गया है और बारह दिन पहले मोहन गया है। तो हम पहले किसको उठाएँगे? मोहन को। जो पहले गया है उसको टारगेट करेंगे। काम यहाँ समाप्त हो रहा था बारह दिन पहले, यानी कि यहाँ कौन चला गया? मोहन चला गया। तो बचेगा काम पे कौन? राम और सोहन बचेंगे, राम और सोहन बचेंगे। एक लाइन और पहले ही लिखी हुई थी कि काम समाप्त होने के आठ दिन पहले राम भी चला गया, तो आठ दिन पहले मतलब काम यहाँ समाप्त हो रहा है तो यहाँ पर राम चला गया है। तो आखिरी के आठ दिन तक कौन रहेगा? सोहन। और ये देखिए, ये कितने दिन का काम हुआ? यहाँ से यहाँ तक बारह दिन का काम है और ये आठ दिन का काम है, तो ये कितने दिन का काम बचा? चार दिन का। तो चार दिन तक कौन रहेंगे? राम और सोहन रहेंगे। क्लियर हो गया? इसलिए इस तरह से बताया जा रहा है कि हर एक बच्चा विदाउट कंफ्यूजन समझ ले इसको, किसी को कोई डाउट ना रहे। आइए चलिए देखिए, तो चार दिन में इन दोनों ने कर लिया साठ यूनिट और आठ दिन में सोहन कितना कर लेगा? चालीस यूनिट। साठ और चालीस सौ, कितना बचा? दो सौ साठ यूनिट। इसको कौन करेंगे? राम, मोहन और सोहन। तो दो सौ साठ बटा क्या बताइए?
तेईस, गुड। कितना आ रहा है? ग्यारह सही, सात बटा तेईस दिन। तो क्या पूछा गया बताइए, सोहन सोहन ने कितने दिन तक काम किया? तो सोहन यहाँ भी है, सोहन यहाँ भी है, सोहन यहाँ भी है। शुरू से अंत तक सोहन है तो सोहन कुल कितने दिन काम किया? सोहन ने कुल कितने दिन? ग्यारह सही सात बटा तेईस प्लस चार। चार जोड़ने से अच्छा सीधे बारह जोड़ दें। कितना? तेईस सही सात बटा तेईस दिन काम किया। This is your answer थोड़ा सा साउंड डिस्टर्ब हो रहा है, ऊपर थोड़ा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, बच्चों परेशान नहीं होंगे। वन हॉल नंबर वन वाले बच्चों, आप लोगों का क्या हाल है? क्यों? सही है? कोई बच्चा पूछ रहा है एनडीए में यहाँ से क्वेश्चन आता है। एनडीए का सिलेबस इंटर वाली मैथ्स है बेटा। एनडीए का सिलेबस इंटर वाली मैथ है, ये सीडीएस में आता है। ठीक है, एनडीए में इंटर वाली मैथ पूछी जाती है। ठीक है, कोई दिया है बच्चा एनडीए? हम्म कौन कौन दे चुके हैं एनडीए? आप दिए हैं? चलिए, कैसी मैथ्स आती है? ये सब इंटर वाली रहती है सारी चीजें। हम्म, सब इंटर वाली रहती है। आइए देखिए, अब इसके बाद 21 नंबर का क्वेश्चन है। ए बी तथा सी कार्य को 30 दिन, 40 दिन एवं 60 दिन में पूरा करते हैं और उसके एक मिनट 10 दिन बाद बी सी ने कार्य प्रारंभ किया है, 10 दिन बाद बी भी काम पर आ गया है और उसके 10 दिन बाद ए भी काम पर आ गया है और तीनों मिलकर कार्य समाप्त कर देते हैं। पूरा काम समाप्त होने में कितना समय लगा? आप करिए, आप करिए फटाफट। पानी वो गर्म नहीं देता छोटू जो है। आ गया आंसर 21। अजीत कुशवाहा कह रहे हैं एनडीए में ये भी आता है, एक आध दो सवाल हो सकता हो आ जाता हो, लेकिन सिलेबस में तो ये चीजें नहीं होंगी। ठीक है, हो सकता हो आ सकता है, कोई भी अर्थमेटिक का सेक्शन कभी भी कोई क्वेश्चन पूछ लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे मैं दोबारा से देख लूँगा क्या क्या चीजें आती हैं। वैसे तो इंटर की मैथ्स ही हमने तो जब भी देखा इंटर की प्योर मैथ्स रहती है आपकी।
हाँ वो आपके दूसरे पेपर, हाँ वाई ग्रुप रहता है, नॉन टेक्निकल, इंटर टेक्निकल वाले में, और नॉन टेक्निकल एयरफोर्स वगैरह में तो रहता है ये सब, ठीक है। आइए देखिए 21, ए बी तथा सी कार्य को 30 दिन, 40 दिन एवं 60 दिन में पूरा करते हैं। सी कार्य प्रारंभ करता है, 10 दिन बाद बी भी कार्य पर आ जाता है और उसके 10 दिन बाद ए भी कार्य पर आ जाता है। तीनों ने मिलकर कार्य को समाप्त कर दिया। देखिए ए अकेले काम को 30 दिन में, बी अकेले काम को 40 दिन में, सी कितने दिन में? 60 दिन में करता है। पूरा काम 120, एक दिन का काम, एक दिन का काम, एक दिन का काम, दो। चलिए काम की शुरुआत कैसे हुई है? सी ने काम शुरू किया है, सी ने काम शुरू किया है। चलिए आवाज बंद हो गई। अब देखिए सी ने काम शुरू किया, फिर से शुरू हो गई। देखिए सी ने काम शुरू किया, कितने दिन तक किया है? 10 दिन तक इसने किया है। फिर काम पर कौन आ गया साथ में इसके? बी आ गया, तो सी प्लस बी हो जाएँगे। ये कितने दिन? 10 दिन करेंगे। फिर फिर ए आ जाएगा, तो C plus B plus A हो गया, और ये मिलकर काम को क्या कर देंगे? कंप्लीट। 10 दिन तक सी किया, उसके बाद बी आ गया, फिर उसके 10 दिन बाद, उसके 10 दिन बाद ए आ जाएगा। तो इस तरीके से काम होगा। तो पूछा गया बताइए पूरा काम कितने समय में समाप्त होगा? तो 10 दिन में सी कितना कर देगा? 20 यूनिट। 10 दिन में सी प्लस बी कितना कर देंगे? 50 यूनिट। हो कितना गया? 70। बचा कितना है? 50 यूनिट होना है। समझ में आ रहा है? तो 50 यूनिट करने में कितना समय लगेगा? 50 बटा में 9, यानी कि पांच सही पांच बटा नौ दिन। तो कुल, कुल समय बताइए, पांच सही पांच बटा, अच्छा सॉरी, दस दस बीस पांच पच्चीस, पच्चीस सही पांच बटा नौ दिन, ये आंसर है। पच्चीस सही पांच बटा नौ दिन, ये आपका आंसर है, नोट कर लीजिए। क्लियर हो गया बच्चों? पच्चीस सही पांच बटा नौ दिन, नोट कर लीजिए।
अंकित कह रहे हैं कि जब हम बोलते हैं तभी चालू करता है ऊपर वाला। चलिए, हो गया। अब बच्चों हम लोग आएँगे, आ, पीछे से हम बच्चों से क्वेश्चन पूछना चाहेंगे। हम यहाँ से हट रहे हैं, कोई एक्सपर्ट है अमित या कोई सामने खड़ा कर कोई चेहरा होना चाहिए ना, यूट्यूब वाले सोचेंगे कोई है ही नहीं। मैं पीछे जाके क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ ओरल, देखें बच्चे बता पा रहे हैं कि नहीं। तब तक आप बच्चियों से पूछ लें, यहीं से शुरुआत कर लेते हैं। चलिएगा, आप बताइएगा। आप क्वेश्चन नंबर इलेवन का बैठ के बैठ के आप लोग को बैठने का अधिकार है, ठीक है। बच्चियों की संख्या कम है ना, इसलिए थोड़ा सा इनको विशेष ध्यान दिया जाता है। चलिए बताइए, आपकी संख्या ज्यादा है, कोई ध्यान नहीं। चलिए बताइए,
काम को साठ दिनों में तथा बी
मास्क हटा के बोलिए तो साफ आवाज आएगी। बोलिए।
सर ए किसी काम को साठ दिनों में तथा बी उसे चालीस दिनों में पूरा कर सकते हैं।
ठीक है,
तो इसका आंसर रहेगा सर एक सौ बीस हो जाएगा।
120 हो जाएगा।
दोनों ने पंद्रह दिनों तक काम किया तथा सर दोनों मिलके काम कर रहे हैं ए और प्लस
पहले तो एक एक दिन का काम लिख लीजिए, ठीक है। सुविधा के लिए आप थोड़ा बहुत नोट कर सकते हैं कि ए का एक दिन का काम क्या होगा, कितना, दो हो जाएगा, और बी का एक दिन का एक दिन का काम तीन हो जाएगा। बोलिए, अब बोलिए, रुक जाइए, क्या हुआ, कोई फायदा नहीं होगा, शोर होगा ही। चलिए बताइए।
सर दोनों मिलके पंद्रह दिन तक काम करते हैं तो इसका हो जाएगा सर ये दो और तीन था तो इसके इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव
हम्म, दो तीन था, सेवेंटी फाइव यूनिट हो गया, गुड।
और सर बी काम छोड़ देता है।
बी काम, अमित सर यहाँ आके खड़े हुई, बी काम छोड़ देता है, ठीक है। काम
पैंतालीस।
ए के लिए काम 45 यूनिट है, ठीक है। तो ए काम को, ए काम को बचे हुए काम को कितने दिन में करेगा, पैंतालीस बटा दो यानी कि साढ़े बाईस दिन, साढ़े बाईस दिन। तो पूरा काम समाप्त होने में साढ़े सैंतीस दिन लगेगा, यही है, ठीक है। अमित सर आप यहीं रहिएगा, हम बच्चों से पीछे पूछ के आते हैं क्वेश्चन, ठीक है। आप यहीं खड़े रहिए, बच्चे देखते रहें। यूट्यूब की क्लास हमें लगता है बंद कर देनी चाहिए, ठीक है, बंद कर दीजिए। चलिए आप लोगों से क्वेश्चन जरा मैं पूछ लूं, आप बताइए भाई, आप खड़े हो जाइए।